क्लास टेंथ के बच्चे मौज मस्ती कर रहे होंगे, उनके बोर्ड्स होते हैं, फिर भी उनको इतनी टेंशन नहीं होती जिसने जितना Class 9th के बच्चे you know सफर कर रहे होते हैं। स्टडी प्लानर खुद बनाओ, स्टडी प्लान आपके हिसाब से बनेगा, आपके टीचर या आपके दोस्त के हिसाब से आपका स्टडी प्लानर नहीं बनेगा। हर एक बच्चे का अलग प्लान होता है पढ़ाई करने का। कभी भी दूसरी बार किसी चीज़ को स्किप मत करना। अगर दूसरी बार भी मिस होती है यानी कि आप ट्रैक से भटक चुके हो, अब फिर से आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और उस ट्रैक पर आना पड़ेगा। नाइन्थ क्लास ट्रस्ट मी, आपकी पहली सीढ़ी है अभी जो आपको बहुत अच्छे से क्लियर करनी है। इसमें ऐसी आधा अधूरा काम कर लिया ना, फिर वो डाउट्स हमेशा रह जाते हैं। ट्वेल्थ तक, कॉलेज तक वो डाउट्स रहते हैं क्योंकि आपके बेसिक्स ही क्लियर नहीं है। अपना ये जो आपका ब्रेन है, इसके सेरिब्रम के अंदर सारी चीज़ें अच्छे से स्टोर करके रखो एंड सब कुछ बहुत ही अच्छा हो जाएगा। एंड ट्रस्ट मी, आपके 95% क्या 100% भी आ सकते हैं। हेलो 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 बच्चों and welcome to the brand new channel of PW NEEV। आपने इस वीडियो पर टैप करा है यानी कि इसके कुछ रीजंस हो सकते हैं। कुछ बच्चे होंगे जो कि देखना चाहेंगे कि मैम ने क्या बोला है, बट कुछ बच्चे ना सच में जानना चाहते हैं how to score 95% in class 9th। अब ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है क्योंकि देखो, आपने अगर इस वीडियो पर टैप करा है यानी कि कहीं ना कहीं आपका इंटेंशन बहुत प्योर है कि आप चाहते हो यार किसी तरीके से मेरे मार्क्स अच्छे हो जाए, मैं थोड़ा सा और इम्प्रूव कर जाऊं। होंगे कुछ बच्चे जो शायद 50 या 60 मार्क्स पर अटके हुए हैं, कुछ बच्चे शायद सेवेंटीज़ एटीज़ में लेकर आ रहे होंगे मार्क्स, जो कि बुरे नहीं हैं, बट फिर भी उनका इंटेंशन होगा कि यार थोड़े से और अच्छे, मुझे टॉपर को पीछे छोड़ना है या फिर मुझे क्लास में टॉप करना है, मुझे अपने माँ बाप के चेहरे पर वो खुशी चाहिए जो कि वो, अ, दूसरों के बच्चों के अच्छे मार्क्स लाने पर सोचते हैं कि यार काश मेरे बेटे या मेरे बेटी के भी इतने अच्छे मार्क्स आ जाते। तो ये जो Class 9th में 95% स्कोर करने वाला टारगेट है ना, ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है। क्यों डिफ़िकल्ट हो जाता है? क्योंकि देखो, आप अभी अभी आए हो क्लास 8 से। क्लास 8 में जो आपका एकेडमिक्स का तरीका था वो बहुत चेंज हो जाता है, ड्रास्टिकली चेंज हो जाता है Class 9th के अंदर, और बहुत ज़्यादा आपके ऊपर प्रेशर आना शुरू हो जाता है कि बेटा देखो अब आप 9th में आ चुके हो, अब आप सीनियर हो चुके हो एंड आपको अब एक अपना राइट ट्रैक चूज़ करना है, आपको अपना आगे एक फेवरेट सब्जेक्ट चूज़ करना है कि किस में आपको आगे अपनी स्टडी कंटिन्यू करनी है। ऐसी बहुत सारी बातें होती होंगी, बट ये आपकी बॉडी का भी एक ऐसा टाइम होता है जिसमें हार्मोनल चेंजेस बहुत ज़्यादा हो रहे होते हैं, जिसमें आप डिस्ट्रैक्शन से सफ़र करते हो, चाह कर भी फोकस नहीं कर पाते हो, बहुत ज़्यादा पीयर प्रेशर होता है, सोशल प्रेशर होता है। यही सारी बातें आज वीडियो में करनी है, बट ये ध्यान रखते हुए कि हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे 95% लाने हैं। 95% तो एक you know एक टैग चला हुआ है कि How To Score 95%, but यहाँ सिर्फ 95% की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है how to improve yourself. देखो, Being an educator, but मैं भी कभी स्टूडेंट थी, आपके सारे एजुकेटर कभी स्टूडेंट्स थे, सबने ये प्रॉब्लम फेस करी है। क्लास एट्थ सब करके आए हैं और नाइन्थ में आए हैं एंड then उन्होंने एक बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क एक्सपीरियंस किया है। क्यों आता है वो इतना बड़ा डिफरेंस? देखो इसके कुछ रीजंस हैं जिससे आप सारे के सारे अग्री करने वाले हो। Why class ninth is difficult? Class tenth के बच्चे मौज मस्ती कर रहे होंगे, उनके बोर्ड्स होते फिर भी उनको इतनी टेंशन नहीं होती जिसने जितना Class 9th के बच्चे you know सफ़र कर रहे होते। क्योंकि अभी तक क्लास एट्थ में आप जिस भी स्कूल में होंगे, आपको क्लास एट्थ का जो पैटर्न चल रहा होगा, जो सिखाया गया होगा, वो पैटर्न Class 9th में फॉलो नहीं होता है। आपकी स्कूल में ncert होगी या दूसरे पब्लिशर्स की बुक्स होंगी, उसमें से जो पैटर्न आता है आपको उसी की आदत होती है। Fill ups, true false, book exercise, in text questions ज़्यादा आते हैं, आपको उसी को क्रैम करने की हैबिट है, आपकी गलती नहीं है इसमें। स्कूल्स में ही ऐसा चलता आ रहा है, हमने भी ऐसे किया था और अभी भी आ, ऐसा ही चलता है स्कूल्स के अंदर कि क्लास सिक्स टू एट वाला जो पैटर्न होता है that is थोड़ा सिंपल, थोड़ा बुक से रिलेटेड, जो भी पब्लिशर की बुक लगी हुई है उसी को टारगेट करके आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एंड अभी तक आपकी बहुत अच्छी रैंक भी आ रही होगी, बहुत अच्छी परसेंटेज भी आ रही होगी। अगर नहीं आ रही है तो आप अगर चाहते हो इम्प्रूव करना, this video is for you. अब देखो, कुछ बच्चे थे एट्थ में बहुत अच्छा टॉप कर रहे थे, नाइन्टीज़ में मार्क्स आ रहे हैं, नाइन्टी एट परसेंट आ रहे हैं, परसेंटेज अच्छा आ ही रहा है, साथ ही साथ पोजीशंस भी आ रही हैं। बट फिर Class 9th में आते ही आप कहीं भीड़ में गुम हो जाते हो, आप खुद को ढूंढ नहीं पाते हो, अपनी वो जो आपकी एट्थ में आपकी एक आइडेंटिटी थी क्लास में, वो आप खो देते हो। क्यों हो रहा है ये? अकेडमिक एक्सपेक्टेशंस, क्योंकि अकेडमिक्स का कोर्स बदल गया तो आपसे एक्सपेक्टेशंस यानी कि उम्मीदें तो रखी जाएंगी। आपने क्लास एट तक अभी तक बहुत अच्छा किया है, Class 9th में क्या हो गया यार बच्चे को, ये एकेडमिक एक्सपेक्टेशंस रहेंगी कि हाँ अब आप 98% एट्थ में ला रहे थे तो नाइन्थ में लाना इतना डिफिकल्ट क्यों हो गया यार, नाइन्थ में भी लेकर आओ इतने मार्क्स। उसके बाद होता है ट्रांजिशन। ये वही ट्रांजिशन की बात कर रही हूँ मैं जो एट्थ से नाइन्थ में आने के बाद आपने चैलेंज किया, आपने फेस किया। Then is time management. Syllabus की बात आती है इस टाइम मैनेजमेंट के अंदर। क्लास एट्थ जैसा सिलेबस नहीं होता बेटा आपका, आपके सब्जेक्ट्स बढ़ जाते हैं, आपकी साइंस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। और ऐसे ऐसे क्वेश्चंस, ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट्स आ जाते हैं जो कि एट्थ में आपने सुने नहीं होते या फिर एट्थ में ध्यान नहीं दिए होते। अब सिलेबस बढ़ गया तो टाइम को मैनेज करना डिफिकल्ट हो जाता है, इसमें दिक्कत आती है। Then is study skills. अभी तक क्रैमिंग पर ध्यान दे रहे थे, स्पून फीडिंग हो रही थी, जो टीचर ने बोला क्लास में वही आ गया। नाइन्थ में ऐसा नहीं होता है। कितनी बार ऐसे एक्सपीरियंसेस होते हैं कि यार जो टीचर ने पढ़ाया वो तो आया ही नहीं, जो बुक में लिखा है यार वो तो आया ही नहीं, कहीं और से क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन बुक से ही होता है, हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते, हम ध्यान से सुनते नहीं है टीचर को और फिर हमें लगता है यार वो आउट ऑफ सिलेबस हो गया। कभी भी आपको किताब की एज it is direct cheese question नहीं पूछा जाता है बेटा, उससे डायरेक्ट क्वेश्चंस कभी भी नहीं आते हैं। यही बदलता है सब कुछ जब आप नाइन्थ टेंथ में आते हो। पढ़ाया वही जाता है, सबको सेम चीज पढ़ाई जा रही है, हर इंस्टीट्यूट, हर स्कूल, हर एडटेक कंपनी वही पढ़ा रही है बेटा बच्चे को। बट आप कितने अच्छे से सुन रहे हो, कितने अच्छे से समझ रहे हो, ये आपकी कैपेबिलिटी है, ये आपकी काबिलियत है, यही डिसाइड करेगा कि आपके कितने मार्क्स आने वाले हैं। तो चलो अब बात करते हैं that how to resolve it. Problems तो देख ली मैम कि हाँ आप सही कह रहे हो, एकेडमिक एक्सपेक्टेशंस बढ़ गई हैं, मम्मी पापा बोल रहे हैं कि यार नाइन्थ में है अब अच्छे मार्क्स लेकर आ बेटा, आ, क्योंकि अब टेंथ में बोर्ड्स आ जाएंगे, नाइन्थ टेंथ को ही जस्टिफाई करेगी, एंड फिर इलेवेंथ और ट्वेल्थ तो बहुत ही पीक ईयर्स होते हैं क्योंकि वो आपका पूरा फ्यूचर डिसाइड करते हैं। ट्रांजिशन, ये आप इससे सबसे ज़्यादा अग्री कर रहे होगे क्योंकि ये बहुत सारे बच्चे फेस करते हैं। एट से नाइन्थ में आना एक बहुत बड़ा ट्रांजिशन होता है। बट चलो प्रॉब्लम्स तो हमने देख ली, Solutions क्या है, कैसे हम सॉल्व करें उस चीज़ को यार, क्या करें मैम जिससे हमारे बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएं, जो वीडियो का टारगेट है How To Score 95%। पहला तरीका है प्रॉपर स्टडी प्लान। इसमें क्या करना है, देखो एक एक करके सारी चीज़ें मैं बताती हूँ आपको। आप अब नाइन्थ में आ चुके हो, आपको पता है आपके कौन कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं। आपको सबसे पहले ना वेटेज पता होना चाहिए हर एक सब्जेक्ट का। स्टडी प्लानर खुद बनाओ, स्टडी प्लान आपके हिसाब से बनेगा, आपके टीचर या आपके दोस्त के हिसाब से आपका स्टडी प्लानर नहीं बनेगा। हर एक बच्चे का अलग प्लान होता है पढ़ाई करने का। कुछ बच्चे मॉर्निंग में स्टडी करना प्रेफर करते हैं, कुछ रात में स्टडी प्रेफर करते हैं, तो वो आपकी मर्जी है। आपको कब शांति भरा टाइम मिल रहा है और फोकस टाइम मिल रहा है जिसमें आप बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हो, एनर्जेटिक हो और पढ़ना चाहते हो, उस हिसाब से आपको स्टडी प्लान बनाना है हर एक सब्जेक्ट का। सिर्फ एक सब्जेक्ट की बात नहीं कर रही हूँ, सारे सब्जेक्ट की बात कर रही हूँ। जिन सब्जेक्ट्स के अंदर डिवीजन है, जैसे कि एसएसटी और साइंस, उसमें आपको वेटेज पता होना चाहिए। अगर मैं साइंस की बात करूँ तो बायो की वेटेज ज़्यादा होती है। अगर हम 80 मार्क्स को डिवाइड करें तो 30 मार्क्स की बायो हो जाएगी एंड 25 एंड 25 की फिजिक्स और केमिस्ट्री हो जाएगी। बायोलॉजी की अच्छी बात यह है कि इट इज़ स्कोरिंग. ठीक है, कुछ बच्चों को थियोरेटिकल लगता होगा, बोरिंग लगता होगा थोड़ा सा, but the best part is कि बहुत ज़्यादा स्कोरिंग होता है। फिजिक्स और केमिस्ट्री में आपको न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करनी ही करनी है, केमिस्ट्री में आपको रिएक्शंस की प्रैक्टिस करनी ही करनी है। अगर ये फंडा नहीं अपनाओगे तो मार्क्स लूज होंगे। बायोलॉजी में सिर्फ सुनना है, समझना है और उसको अच्छे से लिखना है। अब यहाँ पर इंग्लिश का रोल भी आ जाता है क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट्स आप सारे इंग्लिश मीडियम में ही होंगे, मोस्टली बच्चे इंग्लिश मीडियम में होंगे, तो आपको आंसर फॉर्मेशन आना चाहिए। तो आप इंग्लिश के पीछे भी उतना ही भागना जितना आप बाकी सब्जेक्ट्स को टाइम दे रहे हो, क्योंकि इंग्लिश यहाँ पर आपको आंसर फॉर्मेशन में हेल्प करेगी। सो, सारे सब्जेक्ट्स का एक प्रॉपर स्टडी प्लान फॉलो करना है, डिसिप्लिन के साथ करना है। विदाउट डिसिप्लिन इस वीडियो को देखने का कोई पॉइंट नहीं है। डिसिप्लिन क्या होता है कि एक बार यार डिसाइड कर लिया है मैं पाँच बजे पढ़ूंगा उठकर तो पढ़ूंगा, मन नहीं कर रहा है यार आलस आ रहा है कल से देख लूंगा, ये सारे बहाने हैं। वहीं पर जब भी तुम्हारे दिमाग में आए ना तुमने डिसाइड कर लिया यार चल मैं रोज सुबह पाँच बजे उठकर पढ़ने वाला हूँ या पढ़ने वाली हूँ, दो दिन उठ गए, तीसरे दिन लगा यार छोड़ यार शाम को पढ़ लूंगा, वही थॉट आपका डिस्ट्रैक्शन है, वही थॉट आपको पीछे खींच रहा है। तो ध्यान रखना उसी थॉट को फाइट करना है। अगर उस थॉट को फाइट कर लोगे कि नहीं मेरे को पढ़ना है, डिसाइड करा है तो करूंगा ही करूंगा या करूंगी ही करूंगी, तो आपका ये जो एक टारगेट है उसको कंप्लीट होने से कोई नहीं रोक सकता। फिर आता है नो cbse पैटर्न। जैसे मैंने बोला एट तक आपके प्राइवेट पब्लिशर्स लगे हुए होते हैं, ncert भी लगी हुई होती है, तो ncert एक कॉम्प्लिकेटेड बुक है, ncert बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, बट अच्छी मैं नहीं बोलूँगी कि it is the best book, because उसके अंदर हर लाइन में एक नई बात है, हर लाइन में एक नया क्वेश्चन बनता है, एक नई बात बनती है, तो आप लोगों के लिए समझना डिफिकल्ट हो जाता है। तो आपको रेफरेंस बुक्स भी चाहिए होती है। सारी बुक्स की कलेक्शन आपके पास प्रॉपर होनी चाहिए। जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है फोकस ऑन ncert. अब ncert पे फोकस तो कर लेंगे, ठीक है मैम, उसको रीड भी कर लेंगे, बट उसको इजी करने के लिए रेगुलर लेक्चर्स आपको अटेंड करने हैं, कुछ भी मिस नहीं करना है। अगर स्कूल से अच्छे से पढ़ रहे हो तो स्कूल के लेक्चर्स इतने अच्छे से समझो कि आपको सब कुछ उसी टाइम याद हो जाए। मैं हमेशा बोलती हूँ अपनी क्लास में, try to be a good listener. इससे क्या अच्छा हो जाएगा कि जब आप लेक्चर सामने सुन रहे हो, जो भी बात सुन रहे हो, चाहे आप स्कूल में सुन रहे हो या फिर आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर सुन रहे हो, मेक श्योर कि आप उसी टाइम चीज़ों को याद करने की कोशिश करो, क्योंकि उस टाइम आपका 80% काम पूरा हो जाता है, आपको घर आके सिर्फ रिवाइज करना है। बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं, उनको लगता है हाँ ठीक है हम बैठे तो हैं क्लास में, बट ध्यान कहीं और होता है, कुछ और सोच रहे होते हैं, एंड घर जाकर वही चीज़ें बुक में से पढ़ने की कोशिश करते हैं और सब सर के ऊपर से जाता है। तो try to be a good listener, attend regular lectures, never miss twice. ये बहुत ही एक आ, मतलब बहुत ही कॉमन है बट बहुत ही बड़ी बात है, नेवर मिस ट्वाइस। क्या मतलब है बेटा इसका? ठीक है, एक बार आलस आ गया यार, बहुत टाइम से पढ़ रहे थे, बहुत टाइम से कोई भी टारगेट या कोई भी हैबिट बनाने की कोशिश कर रहे थे, बट एक बार मिस हो गई, एक बार फिर भी माफ है, दूसरी बार माफ नहीं होगा। नेवर मिस ट्वाइस, कभी भी दूसरी बार किसी चीज़ को स्किप मत करना। अगर दूसरी बार भी मिस होती है यानी कि आप ट्रैक से भटक चुके हो, अब फिर से आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और उस ट्रैक पर आना पड़ेगा। नो cbse पैटर्न, क्योंकि अब आपका जो नाइन्थ नाइन्थ ऑनवर्ड्स आपका cbse पैटर्न जो स्टार्ट होता है दैट इज़ वेरी डिफरेंट जो अभी तक आप पढ़ते आ रहे थे, तो वो पैटर्न आपको पता होना चाहिए। लेटेस्ट पैटर्न के अंदर क्या क्या इंक्लूडेड है। लेटेस्ट पैटर्न के अंदर बहुत सारे एमसीक्यू इंक्लूडेड हैं, क्योंकि हमारे जितने भी एंट्रेंस एग्जाम्स आप आगे देने वाले हो या फिर कोई भी एक्स्ट्रा एग्जाम देते हो, ओलंपियाड्स देते हो, एनएसओ एंड ऑल, सब कुछ वो एमसीक्यू को टारगेट करता है। और एमसीक्यू कहने की बात है कि बहुत ही आसान थे, एट तक जो आपने एमसीक्यूज करे वैसे एमसीक्यूज नहीं आते बेटा, एमसीक्यू का लेवल थोड़ा अच्छा हो जाता है और डिफिकल्ट हो जाता है, तो ये प्रैक्टिस करके ही निकलेगा। cbse के पैटर्न में एक तो एमसीक्यू क्वेश्चंस हो गए, नए पैटर्न के अंदर एक क्वेश्चन आता है एजर्शन रीजन वाला। काफी सारे बच्चे समझ गए होंगे किसकी बात कर रही हूँ। एजर्शन रीजन थोड़ा सा ब्रेनस्टॉर्मिंग वाले क्वेश्चंस होते हैं, इसमें सोचना पड़ता है, समझना पड़ता है, तभी जाकर आप अटेंड कर पाओगे। ये एमसीक्यू का ही एक टाइप है। उसके बाद आ गए आपके केस स्टडी क्वेश्चंस, ये नए पैटर्न की बात कर रही हूं मैं। केस स्टडी क्वेश्चंस, इसमें ना जैसे इंग्लिश में एक पैराग्राफ होता है, ऐसे इसमें आपको पैराग्राफ दे दिया जाएगा, वो पैराग्राफ से वो पैराग्राफ पढ़ के आप हिल जाओगे, क्योंकि उसमें ऐसी टर्म्स और ऐसे वर्ड्स होंगे जो कि आपकी ना ही बुक में होंगे ना ही आपने सुने होंगे। एक्स्ट्रा अगर रेफरेंस बुक में से पढ़ रहे हो तो फिर भी आपको समझ आएगा पैराग्राफ, नहीं तो केस स्टडी का टारगेट यही होता है कि थोड़ा सा रिसर्च वाला, इंफॉर्मेशन वाला एक पैराग्राफ लिखा हुआ होता है, उसके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। अब वो क्वेश्चन का आंसर जो पूछे गए हैं इस पैराग्राफ में से, ज़रूरी नहीं है आपको उस पैराग्राफ में से मिले, रिलेटेड ज़रूर होगा बट आंसर उस पैराग्राफ में होगा। इतना आसान क्वेश्चन cbse नहीं देने वाला है। सब कुछ होगा ncert से ही, क्वेश्चन जो पूछा जाएगा वो ncert का ही होगा, बट आपको थोड़ा सा ब्रेनस्टॉर्मिंग करवाने के लिए जो केस स्टडी बनाई जाएगी उसका लेवल अच्छा रखा जाएगा। इसीलिए आपको काफी बार आपके टीचर्स बोलते हैं कि बेटा ये जरूर बुक में नहीं है बट इसको करो, इस पर क्वेश्चन आ सकता है, वो इस फॉर्म में क्वेश्चन आ सकता है। आपको आंसर करने के लिए क्वेश्चन भी तो अच्छे से समझना होगा, तो इसीलिए आपको ये पैटर्न पता होना चाहिए और इनकी प्रैक्टिस करनी है। देन फोकस ऑन ncert, तो मैंने बता ही दिया। Then also there is a book by NCERT which is NCERT exemplar. काफी टीचर से आप सुन चुके हो ये, जिनको आप फॉलो कर रहे हो। NCERT exemplar is the book जो कि again very important for question practice. तो ये बेटी, अ, बेसिकली एमसीक्यू से रिलेटेड है, ठीक है बच्चा। देन आ जाओ रिवीजन। रिवीजन क्यों करना है मैम, आपने हम क्लास में सुन लेंगे अच्छे से। रिवीजन इसलिए करना है, इसमें थोड़ी सी ना बायो आ जाती है। देखो एक बार जब आप क्लास को ध्यान से अटेंड कर लेते हो, लेक्चर को ध्यान से अटेंड कर लेते हो, तो वो आपकी शॉर्ट टर्म मेमोरी में स्टोर हो जाएगा। अब मैं क्या करूं, मुझे बताना पड़ेगा ये, इसमें मैं बायो की टीचर हूँ इसलिए नहीं बता रही हूँ, but this is very simple thing. आप कोई भी बात सुनते हो शॉर्ट टर्म मेमोरी में चली जाती है, जो आप फर्स्ट टाइम बात सुनते हो। जैसे आपने कोई पासवर्ड सुना, कोई फ़ोन नंबर कोई बताता है, आपको कुछ सेकंड्स तक याद रहता है ना, ऐसे आपको कोई फैक्ट कोई टीचर बता देगा, कोई फॉर्मूला कोई टीचर बता देगा, आपको क्लास में लगेगा हाँ यार समझ आ गया, ये तो याद रहेगा। बट फिर आप चले गए यार लंच पीरियड में घूमने फिरने एंड फिर पूरा दिन आपने वेस्ट कर दिया, उस बात के बारे में आपने सोचा ही नहीं। जब तक आप उस चीज़ को सोचोगे नहीं, बुक उठाकर देखोगे नहीं, तब तक वो आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी में नहीं जाएगा। तो लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर करने के लिए रिवीजन चाहिए होती है, इसीलिए आपको रिवाइज कराने के लिए बोला जाता है, इसीलिए टेस्ट का कॉन्सेप्ट आया है, जो आपके ब्रेक ले लेकर टेस्ट होते हैं, यूनिट टेस्ट होते हैं, क्लास टेस्ट होते हैं, उस पर क्यों फोकस किया जाता है, ताकि चीज़ें बार बार लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर हो। उसको स्टोर करने के लिए क्या करना है, रिवीजन करनी है। तो भले ही आपको क्लास में लगे यार सब समझ में आ गया है, बिल्कुल सब सेट है, कुछ भी पूछ लो मैम, अब सब कुछ सुना दूंगा मैं आपको, बट क्या वो आपको एक हफ्ते बाद याद रहेगा? उसी तरीके से एक महीने बाद याद रहेगा? उसको याद करने के लिए लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर करने के लिए रिविजन करनी होगी, ठीक है। सॉल्व पीवाईक्यूज, या प्रीवियस ईयर पेपर्स, पुराने साल के पेपर उठा के प्रैक्टिस करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्लास एट जैसे पेपर अब नहीं आने वाले हैं। Class 9th का पेपर उठा के देखो पिछले 10 साल से कैसे पेपर आ रहे हैं, cbse क्या है, कैसे पेपर बनाता है, ये क्लास एट से जो नए नए स्टूडेंट्स नाइन्थ में आए हैं उनके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब तो आप अब तो पेपर आने वाले हैं, फाइनल पेपर आने वाले हैं आपके, है ना, तो आपको बहुत ज़्यादा फोकस होना है। आपको एक आइडिया लग चुका है जो भी प्रॉब्लम्स आप अभी तक फेस कर रहे थे वो कैसे दूर होंगी प्रैक्टिस करके। और प्रैक्टिस अब आपको किस किसकी करनी है, एक बार आपका पूरा सिलेबस खत्म कर लो, उसके बाद उठाना पिछले साल के दस साल के क्वेश्चंस और उसको सॉल्व करना हर एक सब्जेक्ट के, सिर्फ साइंस मैथ्स के नहीं, हर एक सब्जेक्ट के। अवॉइड डिस्ट्रैक्शंस, ये तो सबसे बड़ा चैलेंज हो गया भाई, ये तो सबसे बड़ा चैलेंज हो गया। क्या क्या डिस्ट्रैक्शंस तुम्हें लगती हैं? देखो अब हम चाह कर भी, आपके टीचर्स और आपके पेरेंट्स चाह कर भी आपको फ़ोन से, गैजेट से, लैपटॉप से दूर नहीं रख सकते। हमें मानना होगा, पेरेंट्स को भी मानना होगा ये फैक्ट कि हम एक ऐसे वर्ल्ड में हैं, एक ऐसे टेक्निकलिटी वर्ल्ड में हैं जिसमें ये चीज़ें अब हम हम यूज टू हो गए हैं, हम इसको चाह कर भी अवॉइड नहीं कर सकते। पेरेंट्स भी अब ऐसे हो गए हैं कि यार ठीक है, फ़ोन है बच्चे के पास, दिला देते हैं, बहुत जल्दी फ़ोन दिला देते हैं नाइन्थ टेंथ में। और अब आपकी नेसेसिटी भी बनता जा रहा है। अब आपको अगर क्लासेस अटेंड करनी है, इनफैक्ट ये वीडियो भी तो आप यूट्यूब पर ही देख रहे हो, तो आप कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पर डिपेंडेंट हो। बट डिस्ट्रैक्शंस आती हैं extra social media media platforms जो आपके काम की नहीं है, जस्ट लाइक फेसबुक, इंस्टाग्राम। आपको अभी इनकी ज़रा सी भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ आपके टाइम को कंज्यूम कर रहा है, आपको पता भी नहीं चल रहा और आप सबसे ज़्यादा टाइम इन्हीं सोशल मीडिया ऐप्स पर इन्वेस्ट कर रहे हो। दोस्त बाद में भी बन जाएंगे, टाइम लौट कर नहीं आएगा फिर से, नाइन्थ क्लास फिर से नहीं आएगी। और नाइन्थ क्लास ट्रस्ट मी आपकी पहली सीढ़ी है अभी जो आपको बहुत अच्छे से क्लियर करनी है। इसमें ऐसी आधा अधूरा काम कर लिया ना, फिर वो डाउट्स हमेशा रह जाते हैं, ट्वेल्थ तक, कॉलेज तक वो डाउट्स रहते हैं, क्योंकि आपके बेसिक्स ही क्लियर नहीं है। ये फाउंडेशन है, यानी कि आपकी एक neev है। नाम इसीलिए रखे गए हैं बेटा क्योंकि आपको समझना होगा, अगर आपका बेस ही स्ट्रांग नहीं है तो आप उसके ऊपर ऊपर अच्छी सी बिल्डिंग कैसे बना सकते हो, है ना। आपको पहले अपनी neev मजबूत करनी होगी। तो अवॉइड डिस्ट्रैक्शन में यही आ जाता है कि आपको पहले तो सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन है आपका फ़ोन, आपके वो एक्स्ट्रा सोशल मीडिया ऐप्स जो आपका टाइम कंज्यूम कर रहे हैं, उसको दूर करो, अपना टाइम फिक्स करो, कंसिस्टेंट हो जाओ अपनी पढ़ाई को लेकर, फिर आपको कोई भी नहीं रोक सकता इम्प्रूव करने से। 95% जैसे कि मैंने बोला कि ये तो एक टैग लगा हुआ है कि हाँ मेरे 95 आए थे, हो सकता है किसी बच्चे ने रट्टे मारकर 95% ले लिए हो। आपको समझना है चीज़ों को, रिवाइज करना है, अपनी पर्सनालिटी बनानी है, अपनी एक पहचान बनानी है। और आप एक नाइन्थ क्लास का बच्चा अपनी पहचान कैसे बना सकता है बेटा? आप अच्छी नॉलेज से, अच्छा स्कोर करके, समझदार बन के ही ये काम कर सकते हो। और अगर आपके ये सारे चैलेंजेस अचीव हो जाते हैं, सारे काम आप कर लेते हो, तो सबसे बड़ी खुशी मिलेगी आपके पेरेंट्स को, जो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे कि हाँ मेरे बच्चे ने मेहनत करी एंड वो मेहनत बहुत ज़्यादा सफल हुई है। एंड फिर आपको भी आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस नज़र आएगा कि हाँ आपने जो ठाना उसको आपने कंप्लीट किया।
एक और चीज़ याद रखना, इसमें भी, इसमें एक छोटी सी फिजिक्स ही है कि आप जितने भी एफर्ट्स करते हो किसी चीज़ को लेकर, वो हमेशा आपको फ्रूटफुल, हमेशा फ्रूटफुल रहेंगे, आपको वापस रेसिप्रोकेट करके जाएंगे, because there is third law of Newton that every action has an equal and opposite reaction. तो सिंपल सी बात है ना, अगर आपने मेहनत करी है तो उसका फल तो मिलना ही मिलना है। तो आप पहले डिसाइड तो करो, मेहनत की तरफ एक कदम उठाओ तो सही, तो आप देखना बहुत ही ब्यूटीफुल हो जाएगा, बहुत ही आसान लगने लगेंगी आपको चीज़ें। और पढ़ाई से घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहते हो Elon Musk and there are so many celebrities है ना, जिनसे आप बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहते हो, उन सब ने भी बहुत मेहनत करी है। तो अगर आप उनके जैसा बनना चाहते हो या उनसे बहुत इंस्पायर्ड हो कि यार मुझे इसकी जैसी लाइफ चाहिए, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, तो उसके लिए अभी से कदम उठाना होगा। Build yourself, build your personality, build your knowledge and अपना ये जो आपका ब्रेन है इसके सेरिब्रम के अंदर सारी चीज़ें अच्छे से स्टोर करके रखो एंड सब कुछ बहुत ही अच्छा हो जाएगा। एंड ट्रस्ट मी, आपके 95% या 100% भी आ सकते हैं। So thank you so much, I hope this video was helpful for you. आप कुछ भी अगर इससे रिलेटेड पूछना चाहते हो, किसी प्रॉब्लम में हो, तो you can ask in the comment section, I will answer there. So bye bye बच्चों, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ।